Hello everyone and welcome to Dear Madamm. आज हम लेके आए हैं फॉर्मेट ऑफ formal letter. सबसे पहले तो हम एक ही जो बेसिक डिफरेंस है formal letter और informal letter, इसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए, formal का मतलब होता है कि जब हम लेटर किसी अथॉरिटी को लिखें या किसी स्कूल प्रिंसिपल या किसी भी ऐसे इंसान को लिखें जो कि हमारा नोन नहीं है। इसके अंदर ज़्यादातर हम कंप्लेंट लेटर या कोई बाइंग ऑर्डर लेटर, इस तरह के लेटर्स हम formal letter में लिखते हैं। वहीं पर अगर informal की बात करें तो informal लेटर्स को ही हम पर्सनल लेटर्स भी बोलते हैं। ये पर्सनल लेटर्स वो होते हैं जो हम हमारे, जैसे कई बार एग्ज़ाम्स में पूछा जाता है कि आप अपनी सिस्टर की वेडिंग में जा रहे हैं तो उसके लिए आप लिखिए, या आपके ब्रदर ने बहुत अच्छा स्कोर किया है बोर्ड एग्ज़ाम्स में, उनको कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए आप लिखिए। तो इस तरह के जो लेटर्स होते हैं इनको हम बोलते हैं informal लेटर्स। वहीं अगर हम किसी अथॉरिटी को लिखते हैं किसी कंप्लेंट्स के रिगार्ड रिगार्डिंग वेदर कि हमारा मान लीजिए कोई इनसैनिटरी प्रॉब्लम है या कोई एडिटर को हम लिख रहे हैं या हम किसी प्रिंसिपल को लिख रहे हैं, तो वो हम बोलते हैं formal letter. ठीक है, अब सबसे पहले इन दोनों का फॉर्मेट थोड़ा अलग-अलग है। आज हम सिर्फ और सिर्फ formal letter का फॉर्मेट देखेंगे। formal letter का फॉर्मेट स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं कि इसके अंदर कुछ पॉइंट्स हैं और ये पॉइंट्स इसी सीरीज़ में आने चाहिए और इसी रैंकिंग ऑर्डर के हिसाब से ये आने चाहिए। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या है ये। सबसे पहला है हमारा सेंडर का एड्रेस। सेंडर्स एड्रेस में कई बार ये कंफ्यूजन हो जाता है कि जिसको हम लेटर सेंड कर रहे हैं हम उसका एड्रेस लिख देते हैं, जो कि सही नहीं है। सेंडर्स एड्रेस में जो लेटर सेंड कर रहा है उसका एड्रेस आएगा, ना कि जिसको हम लेटर सेंड कर रहे हैं उसका। ठीक है, अब कई बार एग्जाम्स में आपको गिवन आता है कि एड्रेस आपको गिवन आएगा कि सपोज कर लीजिए you are Kiran living in Kota, या जो भी आपको एक एड्रेस गिवन आएगा। अगर नहीं गिवन आता है, खाली नाम गिवन आता है, तो आप एड्रेस अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला आपका आएगा सेंडर्स एड्रेस। अब आप ये जो सेंडर्स एड्रेस लिखते हैं ये मैक्सिमम तीन लाइन में कवर हो जाना चाहिए। ठीक है, अब जैसा कि हम लोग क्या कर रहे हैं, फॉर्मेट ऑफ formal letter लिख रहे हैं। ठीक है, तो ये याद रखना कि जब सेंडर्स एड्रेस भी लिख रहे हैं तो ये मैक्सिमम तीन लाइन में कवर हो जाना चाहिए। आपका नाम, आपका हाउस नंबर और आपका सिटी या एरिया जो भी है वो मैक्सिमम तीन लाइन। ठीक है, अगला आता है हमारा डेट। और ये सब जो भी हम लिख रहे हैं इन सब में एक एक लाइन का गैप रखते हुए आप जाना। जैसे सेंडर्स एड्रेस लिख दिया, उसके बाद आप एक लाइन का गैप छोड़ेंगे, फिर आप डेट लिखेंगे। अब डेट की फॉर्मेट क्या होती है, जैसे मान लीजिए आज है सेवनटीन्थ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, या तो आप ये लिखेंगे और या आप लिखेंगे सेवनटीन्थ जनवरी 2021। फॉर्मेट आप इन दोनों में से कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अब ये फॉर्मेट काफ़ी आउटडेटेड हो गया है, ये वाला, ये फॉर्मेट आप इस्तेमाल नहीं करें, फॉर्मेट आप यही इस्तेमाल करें। अगला आता है हमारा रिसीवर्स एड्रेस। रिसीवर्स एड्रेस में हम उनका एड्रेस लिखेंगे जिनको कि हम हमारा लेटर भेज रहे हैं, ठीक है। तो अब जैसा कि ये क्या है, एक formal letter है, तो सबसे पहले हम लेटर जिसको भी लिख रहे हैं उसकी पोस्ट मेंशन करेंगे। जैसे मान लीजिए हम प्रिंसिपल को लिख रहे हैं तो हम लिखेंगे टू द प्रिंसिपल, फिर वो जिस स्कूल का है वो, और वो स्कूल जिस सिटी में है उसमें। इसी तरह मान लीजिए आप किसी एडिटर को भेज रहे हैं तो सबसे पहले आप उसकी पोस्ट लिखेंगे टू द एडिटर, फिर वो जिस न्यूज़पेपर का है और वो न्यूज़पेपर किस एरिया में आ रहा है और उस हिसाब से आप उसका एड्रेस लिखेंगे। ये भी मैक्सिमम तीन लाइन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगला हमारा जो है वो है सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट में आप क्या लिखेंगे? सब्जेक्ट में आप किस रिगार्डिंग में लेटर लिख रहे हैं वो लिखेंगे। सब्जेक्ट में कोशिश कीजिए कि फोर टू सिक्स वर्ड्स के अंदर अंदर आपका सब्जेक्ट आ जाए, और अगर फोर टू सिक्स वर्ड्स में नहीं आ रहा है तो मैक्सिमम वन लाइन, लेकिन कभी भी सब्जेक्ट को दो या तीन लाइन में कंप्लीट मत कीजिए। सब्जेक्ट आपका सिम-, सिंपल शॉर्ट होना चाहिए ताकि एक बार अगर कोई लेटर देखे तो उसे देखते ही डायरेक्टली वो सब्जेक्ट ही देखते हैं कि किस सब्जेक्ट पे लिखा गया है, और पता चला आपने सब्जेक्ट ही दो तीन लाइन का लिख दिया है तो इतना बड़ा पढ़ने में बहुत टाइम लगेगा, तो और ये फिर एक काफ़ी, उम, ऑब्सोलीट भी माना जाएगा। तो इसलिए आप सब्जेक्ट जो भी लिखें वो मैक्सिमम फोर टू सिक्स वर्ड्स का लिखें और या फिर मैक्सिमम एक लाइन का लिखें, इससे ज़्यादा का नहीं। अब देखिए अगला है हमारा सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन में आप क्या लिख सकते हैं? सैल्यूटेशन में आप डियर सर, डियर मैडम या रिस्पेक्टेड सर, रिस्पेक्टेड मैम, ऐसा आप लिख सकते हैं। अगला है हमारा कंटेंट या फिर हमारा जो हम इसे बोलते हैं बॉडी। अब इसमें क्या होता है, इसमें हम कोशिश करेंगे कि हम छोटे-छोटे तीन पैराग्राफ में इसको कंप्लीट करें, ठीक है। अब ये तीन पैराग्राफ में हम क्या लिखेंगे सबसे पहले देखते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्टरी पार्ट लिखेंगे या फिर अबाउट लेटर लिखेंगे। अबाउट लेटर का मतलब है कि आप किस टॉपिक पे आप ये लेटर लिख रहे हैं। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा है कि मेरे कॉलोनी में रेगुलर पानी की सप्लाई नहीं हो रही है, तो मेरा लेटर क्या हो जाएगा, this is to inform you about the water supply, ठीक है। तो सबसे पहला क्या आ जाएगा, आपका इंट्रोडक्टरी पार्ट आ जाएगा, या आप किस बारे में लेटर लिख रहे हैं वो आ जाएगा, ठीक है। अगला पार्ट आपका आएगा कि आपकी, अच्छा आपने लेटर तो लिख दिया कि चलो पानी नहीं, पानी की सप्लाई को लेके, अब आपकी प्रॉब्लम क्या है उसमें आप वो लिखेंगे और आपके हिसाब से उसका सोल्यूशन क्या होगा थर्ड पार्ट में हम वो लिखेंगे। ये होगा हमारा कंटेंट और बॉडी पार्ट।
ठीक है? अगला है हमारा क्लोजिंग ऑफ़ द लेटर. अब क्लोजिंग ऑफ़ द लेटर में हम क्या लिखते हैं? क्लोजिंग ऑफ़ द लेटर में कई बार हम लिखते हैं I shall be thankful to you या सिंपल थैंक यू इस तरह के जो वर्ड्स हम लिखते हैं, उनको हम बोलते हैं closing of the letter. Last है आपका expression of closing. Expression of closing क्या होता है? जैसे हम लिखते हैं yours faithfully, yours truly, yours sincerely. एक बात याद रखिए कि जब तक आप स्कूल को लेटर नहीं लिखते हैं तब तक आप योर्स ओबीडिएंटली वर्ड इस्तेमाल मत कीजिए। और अगर आप मान लीजिए स्कूल में भी लेटर लिख रहे हैं तो भी आप योर्स ओबीडिएंटली स्किप कर सकते हैं। आप directly yours faithfully, yours sincerely, yours truly ये सब लिख सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में आप लिखेंगे नेम और सिग्नेचर ऑफ द सेंडर. अब जैसे हम स्कूल में लिखते हैं तब तो हम लिखते हैं नेम और हमारी क्लास, लेकिन जैसे मान लीजिए आप किसी और को लिख रहे हैं, एडिटर को लिख रहे हैं, तो आप सिंपली नेम और आपका सिग्नेचर, ठीक है। एक बार वापस देख लेते हैं हम इसका फॉर्मेट क्या है। सबसे पहले हम लिखेंगे सेंडर्स एड्रेस, फिर हम लिखेंगे डेट, फिर हम लिखेंगे रिसीवर्स एड्रेस, फिर हम लिखेंगे सब्जेक्ट, फिर हम लिखेंगे सैल्यूटेशन, फिर आएगी कंटेंट और बॉडी। इसको हमने फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहला पार्ट हम लिखेंगे अबाउट लेटर या इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट, फिर हम लिखेंगे हमारी प्रॉब्लम क्या है वो, और फिर हम लिखेंगे उसका सोल्यूशन क्या है। लास्ट में हम हमारे लेटर की क्लोजिंग लिखेंगे और एक्सप्रेशन ऑफ क्लोजिंग लिखेंगे, और लास्ट में हम लिख देंगे हमारा नाम और हमारा सिग्नेचर। आइए देखते हैं, सपोज करते हैं कि हमारा ये एक पेज है, अब इसमें हम किस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। कि हम लिखेंगे यहाँ पे सेंडर्स एड्रेस, तो सेंडर्स एड्रेस में मैंने क्या लिखा है, सी फिफ्टीन विज्ञान नगर कोटा। अब जैसा मैंने पहले भी कहा था, ये आपका मैक्सिमम थ्री लाइंस, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर टू में कंप्लीट हो जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर कोई सोच रहा है कि मैं वन में ही कंप्लीट कर दूं तो वैसा भी नहीं होना चाहिए। कम से कम दो लाइन और मैक्सिमम तीन लाइन, ठीक है। तो ये आपका आ गया सेंडर्स एड्रेस। अब देखिए, ये बॉक्स बनाने का मतलब ये है कि आपको यहाँ पे एक लाइन छोड़नी है, ठीक है। फिर हमने कहा था आप लिखोगे डेट। डेट का फॉर्मेट सेकेंड जनवरी 2021 यही रखिएगा, ज़्यादा सही है। और अगर आप शॉर्ट करना चाहते हैं तो सेकेंड जैन 2021 लिख लीजिए, ठीक है। फॉर्मेट यही रहेगा। फिर मान लीजिए मैंने स्कूल के हेडमास्टर या प्रिंसिपल को लिखा है, तो ये कौन हो गया मेरे रिसीवर्स एड्रेस। और अब मैं यहाँ पे क्या लिख रही हूँ, to the headmaster government secondary school Kota, ठीक है। आपको ये गिवन होगा तो भी ठीक है, और अगर खाली आपको ये गिवन हो कि आपको लेटर जो है हेडमास्टर को लिखना है या आपके प्रिंसिपल को लिखना है, तो फिर आप ये जो नीचे वाला जो भी ये पार्ट है गवर्नमेंट सी सेकेंडरी स्कूल कोटा या गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल झुंझुनू, ये आप अपना इमेजिनरी पार्ट लिख सकते हैं, ठीक है। जैसा कि इसमें भी हमने इमेजिनरी पार्ट लिखा है वैसे लिख सकते हैं।
फिर आता है हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के अंदर आप हमारा जो भी आपका कंटेंट है वो चार से छः वर्ड्स के अंदर मैक्सिमम लिखने की कोशिश कीजिए। फिर आता है हमारा salutation. Dear sir, dear madam, respected sir, respected madam, कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आता है हमारा कंटेंट। अब कंटेंट में जो हमारा इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है वो यूजुअली जो होता है वो फिक्स होता है। जैसे यहाँ पे most respectfully I beg to say that, या इसकी जगह लिख देते आप most respect respectfully I would like to inform you that, या ये जो फर्स्ट लाइन जो होती है इसको तो आप रट ही लीजिए क्योंकि ये फिक्स ही होती है ऑलमोस्ट। formal letter में क्या होगी और informal letter में क्या होगी, ये कुछ लाइंस फिक्स होती हैं, इनको आपको रटना ही है। बॉडी ऑफ एप्लीकेशन मतलब आपकी प्रॉब्लम क्या है और आपका इसका सल्यूशन क्या है। अगला हमारा है क्लोजिंग पार्ट। क्लोजिंग पार्ट में भी देखिए हमने एक एक लाइन का गैप किया है। ये जितने भी पॉइंट्स लिखे हैं इन सब में देखिए एक एक लाइन का गैप है, ये एक एक लाइन का गैप है। क्लोजिंग पार्ट में हम लिख रहे हैं I shall be thankful to you, इसकी जगह हम सिंपल थैंक यू भी लिख सकते हैं, ठीक है। लास्ट में है आपका योर्स ओबीडिएंटली, फेथफुली, सिंसियरली, आप कुछ भी लिख सकते हैं। ये है आपका एक्सप्रेशन ऑफ क्लोजिंग। और सबसे लास्ट में है आपका नेम एंड सिग्नेचर, ठीक है। अब एक बात ये याद रखिए कि जब भी आप लेटर लिखते हैं, हम जानते हैं कि letter writing जो है वो फाइव मार्क्स की आती है, और मान लीजिए आपको लेटर में कुछ भी नहीं आ रहा है तो भी आप सिर्फ अगर ये फॉर्मेट बना के भी आएंगे तो भी आपको इसका वन मार्क तो मिलेगा ही मिलेगा। और फॉर्मेट तो कितना इजी है आप ये जानते ही हैं, ठीक है, क्योंकि ग्रामर में हमेशा जो होते हैं वो मार्किंग स्टेप वाइज स्टेप होती है, तो अगर आपका फॉर्मेट सही है तो भी आपको वन मार्क तो अलॉट होगा ही होगा। तो ये था formal letter का फॉर्मेट। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए, और ऐसी ही और जानकारी के लिए देखते रहिए डियर Madamm. Thank you.